बिस्मिल्ला रख्मान रुरहीम, अस्सलाम अलेकुम दोस्तों खुशामदीत कहते हैं आपको अपने चैनल टेक्निकला महर में और मैं हूँ उमेर सई दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि गाड़ियों के नए नए फीचर्स और टेकनोलोजी को लेके हम आपके लिए नए नए वीडियो लेके आते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा दिल्चस्प होती हैं ऐसा ही हम बात करेंगे आज की इस वीडियो जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंफरमेटिक और दिल्चस्प होने वाली है तो जुड़े रहे हमारी वीडियो के साथ दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप से चोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकोन के बटन को भी प्रेस कर दीजिए ताके हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके तो बिना टाइम वेस्ट के बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरह जुड़े रहे हमारे साथ तो दोस्तो आज हम जस गाड़ी के बर में बात करनेगे वाले हैं वह है Ford Explore Hybrid 2023 मौडल दोस्तो अगर इस गाड़ी की पाकिस्तान में कीमत की बात करें तो इस गाड़ी कीमत अभी तक पाकिस्तान में लाँच नहीं की गई लेकिन उमीद है कि बहुत जल्द इस गाड़ी की कीमत पाकिस्तान में लाँच कर दी जाएगी और अगर इस गाड़ी की लाँचिंग की बात करें तो ये बात सामने आई है कि दिसंबर 2022 तक ये गाड़ी भी पाकिस्तान में लाँच कर दी जाएगी और दोस्तो अगर इस गाड़ी के इंजन की बात करें तो इस गाड़ी में आपको 318 होर्स पावर का इंजन देखने को मिलेगा जो के 532 टॉक फ्रहम करता है और 322 IBFT टॉक पैदा करता है इसमें स्पीड आटोमेटिक ट्रांसमिशन 10 वील ड्राइविंग के साथ आपको देख पैदारी का एक वूबोलता है और दोस्तो सबसे आहम बात होती है किसी भी गाड़ी की लुकिंग की और लुकिंग के दौरान गाड़ी में अगर उसके कलर की बात्ना की जाए तो ये तो ये तो बिल्कुल ही नमुम्किन सी बात है और बहुत अधूरी रहती है और अगर आपको बताएं कि ये गाड़ी आपको कौन-कौन से कलर में अवेलेबिल मिलेगी तो ये गाड़ी आपको बहुत ही खुबसुरत दिलचस्ट कलर जिनमें वाइट, ब्लैक मेटलिक, पल मेटलिक, ब्ल्यू मेटलिक, ग्रे मेटलिक, वाइट पल, ग्रीन पल, ब्ल्यू पल, ब्लैक पल और बहुत सारे खुबसुरत और दिलचस्ट कलर में ये गाड़ी आपको अवेलेबिल मिलेगी और अगर इस गाड़ी के इंजन की बात करें तो ये गाड़ी आपको छे सिलेंडर, गाड़ी में आपको लेस मिलेंगी और अगर इस गाड़ी के तूल और अर्ज और वजन की बात करें तो इस गाड़ी की लंबाई 198.8 है और चुडाई 38.9 उनचाई की अगर बात करें तो इस गाड़ी की उनचाई 70.2 वील बेसमेंट में ये गाड़ी आपको अवेलेबिल म बाद के बाद के बाहिता है। और अगर इस गाड़ी की रोड गिर्ट की बात करें तो ये गाड़ी हाईवे पर लॉंग ड्राइव में ज्यादा स्पीड पर भी कभी भी डगमगाती नहीं है और रोड के साथ चिपक के चलती है इसके टायर का मेटीरियल बहुत आला और उंदा मेटीरियल के साथ बनाया गया है इसके अलाइव वील प्यूर क्रॉम के साथ बनाये गए है इसके दरवाजे इसके मिरर प्यूर आला और उंदा मेटीरियल के साथ प्यार किये गए है अगर इस गाड़ी की बैक की बात करें तो ये गाड़ी बैक में आपको बहुत ही खुबसूरत और शहाना लुकिंग देती है इसकी बैक लाइट्स बहुत ज़दा खुबसूरत और दिल्चस्प है और दोस्तो अगर इस गाड़े की एंटीर की बात करें तो इस गाड़े की छे सीटें प्यूर लेदर के साथ मराई गई है। जो के बहुत मुलाईम और सॉफ्ट होती हैं जो के लंबे सफर पे में आपको थकावट का एहसास नहीं होने देती। इसके साथ साथ इसमें पावर चार्णिंग सिस्टम और बहुत सारे इसमें नए सिस्टम आरास्ता किये गए हैं जो के आपकी शान को और ज़्यादा उजागर करते हैं और इस काड़ी के रोप और इस काड़ी की शान को और ज़्यादा चार चान लगाते हैं दोस्तों अमीद करते हैं कि आपको यह हमारी व वीडियो कैसी लगी मिलेंगे आपको किसी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना बहुत सरा ख्यार रखिए अलाहाफिज